आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस यम्मी केक की रेसिपी शेयर करूँगी। Rabri cake है ये, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार बनाओगे तो बार बार बनाने का मन करेगा, एक बार में ही खा जाएं बस, ऐसा ये केक बनेगा और बहुत ही कम चीज़ों से बहुत ही आसानी से बनेगा। तो चलिए हम देखते हैं इसे हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम एक पतीले में 1 लीटर full cream milk डालेंगे। हमें मिल्क को रिड्यूस करना है, गैस को जला देंगे। अब हमें एक उबाल आने देना है पहले अच्छी तरह से दूध को। एक उबाल आने के बाद अच्छी तरह से हम गैस को धीमा करेंगे और आधा करेंगे दूध को, Rabri बनाएंगे दूध की। अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच शक्कर के। शक्कर हम अभी ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमें केक में भी डालनी है। अब हम डालेंगे इसमें हरी इलायची, मैंने कूट कर रखी थी, 1 चम्मच लगभग हरी इलायची। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और अब डालेंगे थोड़े से केसर के दाने, ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डालें, नहीं तो इसके बगैर भी बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। ये देखिए अब ये रिड्यूस हो चुका है दूध, बिल्कुल Rabri बन चुकी है। हमने गैस को बंद कर दिया है। चलिए अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। अब हम एक बाउल में 1 कप मैदा लेंगे। जिस बाउल से आप मैदा लें उसी कप से बाकी की चीज़ें भी लें। और आधा कप मैंने लिया है यहाँ पर पिसी हुई चीनी, 1 छोटा चम्मच baking powder, 1/4 चम्मच baking soda. अब इन्हें हम अच्छी तरह से छानेंगे, इससे हमारा केक बहुत ही स्मूथ बनेगा जब हम छानेंगे तो। अब हम इसमें डालेंगे उसी बाउल से 1/3 बाउल ऑयल का, कोई भी cooking oil ले सकते हैं, बस में स्मेल ना हो। और 1/3 कप दही, दही फ्रेश होनी चाहिए। और अब इन्हें मिक्स करेंगे अच्छी तरह से, बहुत ही अच्छी तरह से फेंटना है इन्हें। अब ये थिक लग रहा है, ये देखिए ये थोड़ा सा थिक है। तो हम क्या करेंगे, हमने जो Rabri बनाई थी उसमें से मैंने एक छोटी कटोरी Rabri की साइड में निकाल के रखी है, उसे ठंडा कर दिया है। अब हम उस Rabri से थोड़ी थोड़ी Rabri करके जितनी ज़रूरत होगी उतनी Rabri इस केक में डालेंगे। इसकी हमें क्योंकि कंसिस्टेंसी बनानी है, ये थिक है अभी। इस तरह हम थोड़ी सी Rabri डालेंगे और फेंटेंगे अच्छी तरह से। लगभग 8 चम्मच यहाँ पर हमें Rabri के लग जाएंगे।
क्योंकि ये Rabri cake है तो इसलिए मैं इसमें Rabri ही ऐड कर रही हूँ जो मैंने हमने बनाई है। और अच्छी तरह से बिल्कुल इसे फेंटना है, इसकी कंसिस्टेंसी देखिए ऐसी चाहिए। अब एक कोई भी हम ऐसा डब्बा ले लेंगे, इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और ऊपर से इस पर मैदा छिड़केंगे। आपके पास बटर पेपर हो तो डालें, मैंने बटर पेपर नहीं डाला है, बस इजी तरीका बता रही हूँ। इस तरह मैदे को छिड़केंगे और अब अपने जो केक का बैटर बनाया था वो इसमें डालेंगे। अब हमने गैस पर एक कोई भी पतीला रख दिया था गरम करने को, वो प्री हीट हो चुका है। उसमें एक नीचे प्लेट है और उसके ऊपर हम केक रखेंगे ये और ढककर इसे पच्चीस से चालीस मिनट चालीस मिनट तक बेक करना है। पच्चीस से चालीस चालीस मिनट बाद हम इसे खोलेंगे और चेक करेंगे। ये देखिए, ये चाकू बिल्कुल साफ निकला है, मतलब ये केक हमारा बिल्कुल रेडी है, फूल गया है अच्छी तरह से। अब हम इसे निकालेंगे और ठंडा करेंगे। अब हमारा केक ठंडा हो चुका है। साइड से हम चाकू से थोड़ा सा इस तरह करेंगे और फिर एक प्लेट के ऊपर उल्टा करके इसे इस तरह निकालेंगे। ये देखिए, मैंने केक को निकाल लिया है। अब इसे हम सीधा करेंगे। वाह, बिल्कुल यमी दिख रहा है ना। अब इसके ऊपर हम कोई भी ड्राई फ्रूट जो आपको अच्छा लगता हो वो डालें। इसके उसके बगैर भी आप बना सकते हैं। और अब उसके ऊपर डालेंगे, हमने जो Rabri बना के रखी थी उसको मैंने बिल्कुल ठंडा कर लिया है। ये ठंडा ठंडा बहुत ही अच्छा लगता है। और फोक से इसे ऐसे थोड़ा सा करेंगे तो अंदर तक पूरी Rabri जाएगी और पूरा बहुत ही अच्छा Rabri का टेस्ट आएगा। आप ऊपर से फिर से थोड़ा सा गार्निश करें। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर रहे हैं। ये देखिए कितना यमी दिख रहा है ना, बिल्कुल जालीदार, बिल्कुल फ्लफी। अब एक बाउल में डालने के बाद हम इसमें ऊपर से फिर से Rabri डालेंगे। वो आपकी चॉइस है, आपको Rabri कितनी डालनी है। और ऊपर से मैं इसे फिर से गार्निश कर रही हूँ थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से। आप जिस भी ड्राई फ्रूट को खाते हो उस तरह जितनी आपको Rabri पसंद हो उतनी डालें और ऊपर से जितना ड्राई फ्रूट पसंद हो उतना डालें। बहुत ही यमी बनेगा सच में, एक बार इसे बनाना बनता ही है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. चलिए फिर किसी दूसरे वीडियो में लेंगे, तब तक के लिए बाय।